एक पाँच साल की मासूम ने खेलते वक्त पाँच रुपए का सिक्का निगल लिया था। परिजनों ने मासूम को जिला अस्पताल में भर्ती कराया। आज डॉक्टर ने सफलतापूर्वक ऑपरेशन कर मासूम की आहार नाल में फंसे सिक्के को सुरक्षित बाहर निकाला। जानकारी अनुसार दिनेश शाक्य ग्राम बरखेड़ा थाना पोहरी की पाँच वर्षीय बेटी प्राची पाँच रुपए के सिक्के से खेल रही थी। इसी दौरान उसने पाँच रुपए के सिक्के को निगल लिया। सिक्का उसके गले में जा अटका। परिजनों ने मासूम को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टर अभिषेक गोयल ने आज दूरबीन पद्धति से मासूम के गले में फंसे सिक्के को बाहर निकाला। डॉक्टर अभिषेक गोयल ने बताया कि लगातार इस प्रकार के केस सामने आ रहे हैं। बच्चों के माता पिता को सावधानी रखनी चाहिए। पोहरी थाना क्षेत्र के ग्राम बरखेड़ा में रहने वाले दिनेश शाक्य की पाँच साल की बेटी प्राची भी पाँच रुपए के सिक्के से खेलते खेलते उसे निगल गई, जिसका सफलतापूर्वक ऑपरेशन कर सिक्का निकाल लिया गया था। तीन दिन के भीतर दो बच्चों द्वारा सिक्का निगलने का मामला सामने आ चुका है। पोहरी से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।
तो क्या नाम है आपका?
दिनेश साख, ग्राम बरखेड़ा।
कहाँ रहते हो दिनेश जी? जी आपकी बच्ची ने पाँच रुपए का सिक्का निकला है, कैसे क्या निकला लिया था, क्या कर रहे थे आप लोग?
अरे खेल रही थी उससे वो।
हम्म फिर
खेलने के बाद में वो मेरे साथ में ही सो रही थी।
हम्म
सोने के बाद में उसके मुंह में चला गया था,
मुंह में चला गया। कहाँ पे अटका है, कुछ जानकारी लगी आप लोगों को?
मुंह में उसके अटक गया गले में। यहाँ पर
गले में कोई परेशानी आ रही है उसको?
परेशानी उसको फिलहाल तो कोई परेशानी नहीं है।
अच्छा अच्छा, तो फिर कहाँ पे लेके गए उसके बाद आप?
उसके बाद में यहीं लेके आया हूँ पर
shivpuri में से। क्या बोल दिया डॉक्टरों ने?
डॉक्टर ने बोला कि चार बजे ऑपरेशन होगा उसका।
कितने बच्चे हैं आपके?
दो ही हैं, दो लड़की हैं, एक जसोरी, दो लड़की, ये बड़ी बड़ी।
दो लड़कियां हैं, तो बड़ी है ये?